नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल gyan ri batan, मैं सविता। आज इस वीडियो में हम अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर निबंध देखेंगे। शुरू करने से पहले आपके अपने चैनल gyan ri batan को सब्सक्राइब करें व लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो आइए शुरू करते हैं। प्रत्येक वर्ष 8 मार्च को पूरे विश्व में महिलाओं के योगदान एवं उपलब्धियों की तरफ लोगों का ध्यान केंद्रित करने के लिए महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। महिला दिवस मनाने का मुख्य उद्देश्य नारी को समाज में एक सम्मानित स्थान दिलाना और उसके स्वयं में निहित शक्तियों से उसका ही परिचय कराना होता है। अपने व्यक्तित्व को समुन्नत बनाकर राष्ट्रीय समृद्धि के संबंध में नारी कितना बड़ा योगदान दे सकती है, इसे उन देशों में जाकर आँखों से देखा या समाचारों से जाना जा सकता है जहां नारी को मनुष्य मान लिया गया है और उसके अधिकार उसे सौंप दिए गए हैं। नारी उपयोगी परिश्रम करके देश की प्रगति में योगदान तो दे ही रही है, साथ ही साथ परिवार की आर्थिक समृद्धि भी बढ़ा रही है और इस प्रकार सुयोग्य बनकर रहने पर अपने आप को गौरवान्वित अनुभव कर रही है, जिससे परिवार को छोटा सा उद्यान बनाने और उसे सुरक्षित पुष्पों से भरा भूरा बनाने में सफल हो रही है। अगर हम इतिहास की माने तो हम ये पाते हैं कि नारी ने पुरुष के सम्मान एवं प्रतिष्ठा के लिए स्वयं की जान दांव पर लगा दी। नारी के इसी पराक्रम के चलते यह कहावत सर्वमान्य बनकर साबित हुई कि प्रत्येक पुरुष की सफलता के पीछे एक स्त्री का हाथ होता है। प्रत्येक दिवस मनाया जाने वाला ये उत्सव, माफ़ कीजिएगा मैंने उत्सव शब्द का प्रयोग महिला दिवस के परिप्रेक्ष्य में इसलिए किया है कि मेरा ऐसा मानना है कि ये उत्सव ही तो है जहां वर्ष में कम से कम एक दिन संपूर्ण सृष्टि का सर्जन करने वाली नारी शक्ति के योगदान की पूरे विश्व में सराहना की जाती है। ये तो सर्वविदित है कि समाज निर्माण में जितना योगदान पुरुषों का होता है उतना ही योगदान स्त्री का भी, परंतु जिस प्रकार सम्मान पुरुषों को समाज में मिलता है उतना स्त्री को नहीं मिल पाता है। इसका प्रमुख कारण समाज की संकीर्ण सोच महिलाओं को लेकर, परंतु अब समय बदल गया है। कुछ वर्षों पहले तब तक बहुत से ऐसे खेल थे जिसमें नारी को शारीरिक रूप से दुर्बल समझकर खेलने से रोका जाता था। आज उन्हीं खेलों में वो अपना परचम लहरा रही है। फिर तो चाहे बात हो मुक्केबाजी, भारोत्तोलन, बैडमिंटन या फिर टेनिस की। नारी देवत्व की प्रतिमा है। दोष तो सब में रहते हैं, सर्वथा निर्दोष तो एक परमा।
अपने घर की नारियों में भी दोष हो सकते हैं, पर तात्विक दृष्टि से नारी की अपनी विशेषता है, उसकी आध्यात्मिक प्रवृत्ति। पुरुषार्थ प्रधान पुरुष अपनी जगह ठीक है, पर आत्मिक संपदा की दृष्टि से वो पीछे ही रहेगा। द्रुत गति से बढ़ता आ रहा नवयुग निश्चित रूप से अध्यात्म चेतना से भरा भरा होगा। मनुष्य का चिंतन दृष्टिकोण उसी स्तर का होगा, अवस्थाएं परंपरा उसी ढांचे में ढलेंगी, जनसाधारण की गतिविधियां भी उसी दिशा में होगी। ऐसी स्थिति में नारी को हर क्षेत्र में विशेष भूमिका निभानी पड़ेगी। उपयुक्त परिस्थितियों में यह कथन सर्वथा सत्य साबित होता है। वर्तमान युग को नारी उत्थान का युग कहा जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। आज हमारे देश भारत की महिलाएं हर क्षेत्र में अपनी पताका फहरा रही है। मौजूदा सरकार भी महिलाओं को हर क्षेत्र में अपना भविष्य निर्माण करने का अवसर उपलब्ध करा रही है, जो महिलाओं के विकास के लिए रामबाण साबित हो रहा है। वर्तमान में पुरुष के कंधे से कंधा मिलाकर चलने वाली नारी किसी पर भार नहीं बनती, वरन अन्य साथियों को सहारा देकर प्रसन्न होती है। यदि हम सभी विदेशी भाषा एवं पोशाक को अपनाने में गर्व महसूस करते हैं तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि उनके व्यवहार में आने वाले सामाजिक न्याय की नीति को अपनाएं और कम से कम अपने घर में नारी की स्थिति सुविधाजनक एवं सम्मानजनक बनाने में भी पीछे ना रहे। जय हिंद, जय भारत।